नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। दोस्तों, नींबू बहुत ही साधारण सी चीज़ होती है और नींबू को आप अपने स्वाद के अनुसार काम में लेते हैं, लेकिन दोस्तों आप दूसरी बात भूल जाते हैं, सबसे ज़्यादा तांत्रिक क्रियाओं के अंदर भी नींबू का ही उपयोग किया जाता है और तंत्र शास्त्र के अंदर इसका बहुत ज़्यादा उपयोग माना जाता है। और दोस्तों आज का ये उपाय आपके जीवन की उन तमाम मुश्किलों को दूर कर देगा। अगर आप अपने जीवन के अंदर इस प्रकार की तकलीफ आ रहे हैं तो दोस्तों तीन उपाय हम आपको बताएंगे। उन तीन उपाय के अंदर आपकी उन सारी प्रॉब्लम का समाधान हो जाएगा अगर आप सही विधि के साथ और ध्यानपूर्वक इस उपाय को सुनते हैं और पूरा सुनते हैं तो ही इस वीडियो को आप देखें। दोस्तों नींबू के अंदर एक विशेष प्रकार की शक्ति होती है जो कि आपके जीवन की तमाम नकारात्मकताओं को दूर करने का काम करती है। और दोस्तों बात भी सही है, अगर आपकी ग्रह स्थिति सही नहीं है, आपके जीवन के अंदर नकारात्मकता है, किसी प्रकार का आर्थिक नुकसान आप उठा रहे हैं तो इसकी वजह भी यही है। अगर आप इन चीज़ों को बंद कर देंगे तो कभी भी आपके जीवन के अंदर नुकसान नहीं होगा। तो बात करते हैं पहले उपाय की। दोस्तों आप क्या करें, एक आ, पांच तो हरे रंग के नींबू ले लें और पांच पीले रंग के आपको नींबू लेने हैं। दोस्तों ऐसा करते हुए आपको सात इस उपाय है तो लौंग की आवश्यकता पड़ेगी। नींबू आप दस लिए हैं लेकिन लौंग आपको साथ ही लेने हैं। आप क्या करें, प्रत्येक नींबू के अंदर आपको ऐसे ऐसे करते हुए सात लौंग आपको घुसा देने हैं और जो पीछे तीन नींबू बचे जाते हैं, चाहे हरे बचे या पीले, उन नींबू को आपको बीच में से काटना है। इस प्रकार से काटे कि नींबू नीचे से तो जुड़े रहे लेकिन ऊपर से कट जाए, ऐसा नहीं कि आप पूरा काट ले। अब क्या करें, उन तीन नींबू के अंदर आपको हल्का हल्का सा कुमकुम डाल दें और कुमकुम डालते हुए उस तीन नींबू को डालकर वापस उसको कलावे की सहायता से बंद कर दें। दोस्तों ऐसा करते हुए उन नींबू को, प्रत्येक नींबू को एक एक करते हुए अपने माथे से सात बार ओसारें और सात अपनी अलग अलग समस्याएं, आपको किसी प्रकार की मनोकामना नहीं मांगनी है, बस सात, चाहे शत्रु की हो, चाहे आपके घर की हो, चाहे कैसी भी हो, सात बार आपको उन समस्याओं को आप बोल देना है। और जो दोस्तों तीन नींबू बच जाते हैं जो आपने उसके अंदर कुमकुम डाले हैं, उसे अपने माथे से सात बार घुमाते हुए आपकी जो मनवांछित इच्छा है, जो आप भगवान से चाहते हैं या आपकी कोई विशेष प्रकार की इच्छा जिसे पूर्ति करना चाहते हैं, आपकी मनोकामना, उसे आप तीन बार इसको कहते हुए मांग लें। अब क्या करें, उन नींबू को आप लेकर जाएं और सात चौराहों पर अलग अलग आपको एक, एक घर के बाहर कहीं भी हो, किसी भी जगह पर हो, एक जगह पर आपको इसे नहीं डालना है, क्योंकि दोस्तों हर जगह की दिशा अलग होती है, हर जगह कहीं पर कहीं सकारात्मकता ज़्यादा है, कहीं पर नकारात्मकता ज़्यादा है। किस स्थान पर आपको कुलक्षणा मिल जाए तो उस कुलक्षणा के समक्ष ही आपको नींबू को फेंकना है। आपको पता नहीं कि कुलक्षणा कहाँ बैठी है जो आपके उन सारे लक्षणों को खा जाती है। तो सात जगह पर आपको जाकर उन नींबू को अलग अलग जगह पर जो लौंग लगा नींबू है पर डाल दें। लेकिन दोस्तों जो तीन नींबू आपने अलग लिए थे उनको क्या करें कि उनको एक ही किसी प्रकार के लाल कपड़े के अंदर बांधकर आपको कोई शमशान भूमि है वहां पर जाकर आपको फेंका जाना चाहिए। दोस्तों समझ लीजिए कि वैसे जैसे ही नींबू वहां पर सड़कर समाप्त हो जाएगा, आपकी मनोवांछित इच्छाएं जो आपने मांगी थी वह पूरी हो जाती है। आपके जीवन के अंदर तमाम प्रकार की जो समस्याएं थी वह दूर होगी और आप उसके बाद आपका दुख भी दूर, आपके जीवन की मुश्किलें भी दूर, तो आपके जीवन के अंदर निश्चित तौर पर खुशियां और अन्न धन की कमी नहीं रहती है। और दोस्तों एक और उपाय है जो आपकी आ, मानसिक परेशानी, जैसे कि परिवार के अंदर बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़ा रहता है, आ, लाख प्रयत्न कर लिया झगड़ा समाप्त होने का नाम नहीं लेता, या फिर दोस्तों आप खुशियां तो चाहते हैं लेकिन दुख पता नहीं कहां से आ जाते हैं, तो आप एक नींबू लें, उस नींबू को लेकर आपको उसको चारों भाग उसके कर लेने हैं, चार भाग अलग अलग कर दें, पूरा उनको काट लेना है। अब क्या करें, एक भाग पर आपको हल्दी लगानी है जो आपकी मंगल और गुरु ग्रह को शांत करता है। दूसरे टुकड़े पर आपको लाल जो सिंदूर रहता है दोस्तों, लाल सिंदूर लगाए। लाल सिंदूर आपके धन और ऐश्वर्य को बढ़ाने का काम करता है और साथ ही साथ देवी लक्ष्मी को आकर्षित करता है। जो तीसरा नींबू है उसको आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, शमशान की भस्म या फिर ऐसे ही जो भगवान महादेव के मंदिर की भस्म हो वह उसके ऊपर लगा दे। यह भस्म आपके ऊपर काले टोने टोटके जादू आदि को दूर करती है और आपको उन सारी चीजों से बचाती है। जो चौथा भाग होता है जो आपने लिया है उसको क्या करें, काली राई या काले तिल मिल जाए तो वह उसके ऊपर छिड़क दे। ऐसा करने से शनि दशा और ग्रह दशा समाप्त होती है। अब ऐसा करते उन चारों भाग को मिला ले और उसको आप लाल धागे से बांध दें और बांधने के बाद उसके ऊपर आप लाल पेन की सहायता से अपने नाम का पहला अक्षर लिखें और उसे जाकर आप किसी नदी तालाब के अंदर विसर्जित कर दें। और दोस्तों जैसे ही आप इसे फेंक कर आते हैं और नींबू वहां पर अपने आप ही बिखर जाएगा, आपकी समस्याएं भी उसी प्रकार से बिखर जाएगी और आपके जीवन के अंदर तमाम प्रकार के सुख और ऐश्वर्य आने लगते हैं, बस मात्र इस उपाय को करने से। तो उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी अन्य जानकारी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। जय श्री राम।